असलाम अलेकुम फैंट्स दोस्तों आज जो हम वीडियो बना रहे हैं वह अंब्रेला मशीन के उपर बना रहे हैं यह अंब्रेला मशीन जब आप खरीदें तो उस अंब्रेला मशीन में किस तरह के पार्ट्स लगे हों जिससे आप यू मशीन की लाइफ ज्यादा होगी में आप नाम में ना परिशान हो जो भी मशीन मिले अच्छी क्वालिटी की उसको आप खरीच सकते हैं उसी के उपर हम लोग यह वीडियो बना रहे हैं कि आपको एक कोशिश किया जाएगा दिखाने की बताने की अमरेला मशीन में अच्छी मशीने किस तरह की आती है तो आ कांती का टाने में चाहलब बीचा या अफनी मशीर अने में टूर्टेशन में टूर्ड जाता था तो अब तो आपको सम्में अच्छे quality मसीनों में कांती आता था और इंडिया गेट अब अब यह इंडिया गेट आप देखेंगे आप देक हैं पूरा complete steel होता है पहले यहां पर आप देखते थे तो इसमें कास्ट टाइरन होता था जो चलते चलते यहां तोड जाता था यह पूरा स्टील देता है तो यह टूटता ही नहीं है सिलाइब बहुत ज्यादा है कर सामने से आके देखेंगे जैसे इसका टेंशन वगरा यह अग्दम जूकी मशीनों की तरह चौड़ाय देता है ऑर बहुत बढ़ी स्ट कि चलता है पोतप साथिदल द्हागय का टेंशन इससे मिंटेन होता है फिर आप आगे इसमें आते हैं सलाई यह सब मशीनों की जान होती है इसकी सलाई चापे दाते यह सलाई आप देखेंगे यह स्टील की होती है यह जैसे जुकी मशीन के अंदर हाई स्पीड मशीन जो होती है इसमें स्टील की सलाई होती है उसी तरह इसमें सलाई स्टील की दि होती है अंदर से खाली होती है सकी लाइब बहुत होती है है साथ साल श्लाइब एक दवर Ły ends में लीजए सलाई कर दिने हैं जबकि पहले जो सलाय हमां पति लोह कि नहीं है यह देखेंगा यहाँ देखेंगे, उपर तक आएगी, खाली रहेगी, इसमे एक बुन तिल डाल दीजेगे, पूरे सराई ऑब अच्छुटकी देखेंगे, चुटकी भी अलगतर हा कि रहेगी, जुटकी दिया फिर इसमें आप इसका चापा, देखेंगे, ये सुरागदार चापा होता है, जैसे यह जुक्क मशीनों में होता है 다यां में चलों और में तो आपको समस्फ डिया रहता है तो जब आप कप्ड़े चलाते हैं तो अगरmore इसraftम पे अंधाज मिले यह पٍसीधा चला रहे हैं तो यह चलाता है हि आपको आपको फेले इसा सीधा चला रहता है तो अंदर आप इसका देखेंगे बूश वगएरा भी सब हाइट टेमपड दिया होता है यह इस ताइप का बना रहता है यहां पे चड़ा जगा कि आप इसमें तेल भर देंगे तो इसके सुराख में से सलाई के अंदर तेल जाता रहेगा तो सलाई में हमेशा पीछे से भी मशीन को देखें तो पीछे भी आपको देखें निया से स्प्रिंग वगड़ा लगा रहता है यह स्प्रिंग फाइदा यह रहता है कि जब आप घुटना ऐसे पैर से उठाते हैं तो चापा ऊपर नीचे जोता है ना तो काफी स्मूथ होता है इसकी वज़ा स मशीन को आपको हम पलेट के भी दिखा देखें नीचे से भी आप देखेंगे तो पूरा डबल लॉक की फिटिंग दिए रहेगा यह डबल लॉक से क्या होता है ना कि मशीन की लाइफ ब्रती है मशीन थामे रहता है अगर मांज़े गेर और खुल भी जाता है तो पकड़ा इसमें भी आप देखेंगे बुश के लॉक दिये रहेंगे अंदर अंदर तो यह सब पार्ट्स अच्छे होते हैं तो इसी तरह कि आप पार्ट्स देख करके अम्रिला मशीन खड़े दिये कोई भी खड़े दिये वह आपकी मर्जी है एक से एक मशीन आती है फल्वे मशीन इस तरह के मिल जाए मशीन आप खरीद लीजिए अम्रेला मशीनों की लाइब बहुत होती है चुकि यह सब फुल राउंड शटल की मशीन होती है जान शटल ही होती है यहां से टाइमिंग सही रहेगी धागा सही से जाएगा मशीन बहुत चलेगी पाकि उसके अंदर जितने हमने पार्ट बताएं वह सब अच्छे पार्ट लगें तुससे उसकी आउल लाइफ बढ़ जाती है तो एक छोटा सा वीडियो था उमिद करता हूं आपको पसंद आया हो जब आप मशीन खरीदे तो इस तरह से देख लें कि वह मशीन में कैसे प देखेंगे तो आपको फ़र्क समझ में आएगा कि मशीन अच्छी क्वालिटी की है या मीडियम क्वालिटी की है वह उसके पार्ट बोलते हैं नाम में कुछ नहीं रखा है पार्ट खुद बताएंगे आपको ओके दोस्तों मैं फी वीडियो कंप्रीट कर रहा हूँ शुक्रिया